वाहिव जी का खाल साव वाहिव जी की ठतेव तत गुर्मत ग्यान टीवी चैनल वल्लों सवाल जवाब दा प्रोग्राम शुरू किता गया है बहुत लम्मे समेतों मैं महसूस कर रहे हैं सी के साड़े सिक माई पाई वल्लों जो सवाल करने चाहिए देने पहले गलता सवाल करन दा किसे नू समाहिए नहीं बिता जाने किसे भी गुर्दवाब जाहिए ते कथा क chapel कर् самых fights and majority गुर्दवारा कमेटियाँ राले समागमता मना लींदे पारह नौजोवानना दे सस्याज को मे相तिा ते ज़ी गोर्मत बारे उन्होंने जानकरी लेनी है उन्हों ट्रे church देन दा प्रभंद भी किते नहीं है अपने तौरते कुछ जत्वे बंदियां ने संथा पार्थ शुद्ध उचारन आदिक दे प्रोग्राम शुरू कीते ने पर उभी उना दे आपसी मत पेद बहुत ने विचार नहीं मिल दे तो ये जड़ा प्रोग्राम है इदे विच आपना नौजवान सवाल करनेगे बटसाइब दे उत्ते लिंक के जां बोल के संखेब दे विचों को अपना सवाल पे जन मैं अपनी बुद्धी उनसार जितना का गुर्मत दी मैं स्टडी कीती है उदे उनसार गुर्मानी दे चा कांगा कमी हो सकती है जड़ी तो अनौँ कमी लगे तुसी दूर करनदा उननौ नज़त अंदाज करनदा पूरा हक रख दे हो जड़ी अगला चंगियां लगन उनननौ अपना सकते हो मैं पिछले लंबे समेतों गुर्मानी इतिहास अते होर प्रेक्टीकल जिंदकी दे रह करांगे वाहि हो जी का खाल साथ वाहि हो जी की फति है सवाल नंबर 111 पाई हरपरी सिंग यू ऐसे तो पुछदे ने के कटड़ता की है एस शब्द नौ बहुत तरीके नर बरते जान दे असल दे विच्छ कटवड करनी भी इदा अर्थ है तोड़ बिछोड़ा कर लेना पाई है कुरक्त पाशा भी बोलनी इदा अर्थ है किसे नू मंदा कह के बेजती करनी तरिसकार करना इदा एपावना है अपनी जिदते अड़े रेना भी कटड़ता दा है पाव एह है कि जड़ा इनसान किसे दे नर प्यार पर या सलूक ना करे किसे दलील नू ना मनने कि ओ लोक पलाई वास्ते ठीक है कि लोकां दा पला करन दे टंग मेरे सही ने के गल्त ने जड़ा मैं रा अक्तियार कीता है एह मैंनू साड़े गुरुआने दसे है के नहीं दसे है जहां समाज दे बिच्चे जो परचलत निजम ने समाज दा पला किस तरीके नड़ सरकारा कर दियाने समाज दे स्याने दाने पुरुखा ने जो निजम लाए ने की मैं ओ अपनाए होए ने तो एक एलिए जड़े इनसाननों बहुती जानकारी नहीं है पर अपने आकलवंद होनते अड़या रहे जिद करदा रहे किसे भी दलील नों ना मनने उन्हों कट्टरता वा प्राज बंदे ने उन्हों अपने अदीन कर लेंदे ने ओदे दमाग नों एक थांते सेट करने ने बचपन दे विचे जे हो जा कुछ असी सिख दे चले जाने या सुन दे चले जाने या वेख दे चले जाने या ते जी दे ते तरक करनदा कोई सानों मौका नहीं मिलदा टे जे के असी तरक करदे ये तान बहुत फटकारां पेंदीयांगे मारा कुच्थां पेंदीयांगे अपमानत होना पेंदे फिर दमाग एक थांते रुक जानदा ए're सेट हो जान दाई, जे में साध संत जादू मंतर तागयां तवीता वाड़या ने, जा साधे ना समझ परवार दे मुखिया ने सानू, ओही जे कम सखा देते, बोलबाणी सखा देते, ते ओही जी बच्चे दे विच्च सब को जे दाखल हो गया, ते ओफिर उना ही रहां ते चल्दा है उन्हों बदलन दा उपराला भी करिये उचेती कीते बदल्दा नहीं जे ओधी दलील नू केते रद भी करिये था ओ लड़न मारन ते उतारू हो जान्दा है इना सारीयां गल्ला नू कटड़ता कहें देने पाव के शहन शीलता देनल प्यार परेटांग देनल अप नू कटे लाल अपने तर्म्दे विच खिय नहीं आके यात ना किसी नह लेंदे परचार कीता अपना पख अन्हं दे सामने रखिया उना दी यंदिग्यची जो गल्तियां कर रहे सी ओ लोक और रखिया जे उन्हां कमा जिडे के गल्त ने उनना चाड़दीये तां फिर सद किनना फैदा होना है? किनना समा बचना है? ते किनने यसीby होर कम कर सक दिया है? इधी बदले सड़ा पैसा बच सकत है? सड़ा मान से किभी स्कॉट हो सकत है। इस तरह प्यार पर एक लियु नट गुरु झो नट किता है、 कुझ एक तर्मा दे विच रभूरता, क टडता है ते सिखां दे विच भी आज तक कुछ एहोजे सिर्फ फिरे नाजवान वेकर नूं मिल जान देने क्योंके डेरें दे विच्चों उनानू सिख्या ही एहोजी मिली है उनानू लग दे के असी तरमदी राखी कर रहे हैं ते तरमदी राखी दा बहना करके ओ किसे दुझे दा कर भी उजाड़ देने ते अपने आपनों भी बरबाद कर लें देने उन सोच के वेको एक पासे असी लगातार परचार कर दे हैं के सानू तरमदी राखी कर दे हैं ते दुज़े पासे असी तर्म दी राखी करने चल पैने हैं इदा मतलब तर्म इना कम जो हो रहा है के बंदे उदी राखी कर देने ते दुज़े पासे तर्म साधी राखी कर दा है आप मंतर पढ़ लो ता आप कम हो जावेगा आप पाठ करा लो एक अम हो जावेगा एक पासे तां असी तर्मनों अपना राखा मन देयां ते दुझे पासे डंगां बंदूकां आदे की चोक के तर्मदी राखी करने चल पैने यां ए सारा कुछ इना लोक कांदे जरे कट्रवादी ने इना दे समझतों परेदियां गला ह दिया ने अज लोक तंतर दा समा है हार एक अनसान नों अपनी गल कैन दा अजादी है ते असी जो कुछ कैन है बोलने एक हद्दा दे विच रहे के सलीके दे नड़ प्यार परेटा अंग दे नड़ बोलने समझाओने ते जे के ते सारे इस तरह बोलन लाग पाई ए उड़ वरतन परेटा अंग नड़ कदी सोचो ता फिर की हाल होवेगा एस समाज दा ते जे के ते सकती वरतन लाग पन कटड़ता वरतन लाग पन अमरीका वरगे चीन वरगे और ते होर जड़ तागत वर देशने सड़ते नमों निसान नहीं रहेगा जिननी किसे दी तागत है उन लोग पलाई वास्ते खर्चिया जावे कटड़ता त्याग के सारें दी गल सुनी जावे सारें नों गल कहन दा मौका मिले कोई मनने ना मनने उदी मर्जी ते चाड़ देती जावे एता पसुआ वड़ा विहार है के पसुआज तक भी अपनी तागत दे बलबुते अपना दूज्यां ते कवजा जमानदा जतने कर देने पामे शेर है पामे टठे चोटे ने जहोर जंगली जानबर ने ओ अपनी तागत दी वर्तों करके दूज्यां ते कवजा कर देने उननों अपने अधीन रख देने पर मनुख ने ग्यान हासल करके ए सिख लिया है कि प्यार प परेटा अंग दे नड ही पाले आ जा सकता है समाज दे बिची ही प्यार परेत्री की नड रहा जा सकता है जे कोई ना समझ इनसान गल्ती करता है ता इस सरकार दी जम्मेवारी है के उन्हों रासर ले उन वास्ते करनों दी पालना करे पुलीस दे कोड़े केस जावे अदालता सजा देनी जा उदा वरोद करना गंदे शवद वरतने जिनू कटरता केंदेने एदे तों संकोज कीता जावे मिठ बोलडा जी हर सज्जन स्वामी मेरा हां संबल थकी जी ओ कदे ना बोला है कोड़ा असी एवी ता गुर्बानी चो पंक्तियां पड़ी जाने है पर कोड़ एक रतूता है एदे तों साबदान होन दी लोड़ा है ते सिख्षी नू बद्राम करन वास्ते बहुत सारे लोग एहुई यहां हरकता अक्सर कर जान देने इना दे अपने वास्ते वीच नहीं है इना नू मत सिख्षी ही इना ने इस तरह नहीं अगलने इना दी मत ही एते अटक गई है तो इना ते तर्स करिए कि इना ने एही कुछ सिख्षी है इदू जादे इना नूहोर कुछ आउंदा ही नहीं है सवाल नंबर 112 पाई जसकरन सिंग सिद्धू सवाल पुछ देने के पंज ककार केस कंगा कड़ा कछैरा किरपान रैतमर्यादाच लिख्या होया है केस ता सरीर दा अंगहन के ते पंजमा ककार केस की ता नहीं है गुरू पेरवाड़ेो ए फोज दा जो वर्दी दा हिस्था ने जड़े एक ककार ने उना जमान्याची नहीं बलके आज तक भी फोज दी वर्दी दे बकैदा रंग अते होर ओदे चिन आदिक स्थरकारां बलनों निरता अर्थ कीते हों देने ते जड़े वड़े छोटे अफसर ने सपाई ने करनल ने बरगेडियर ने उना दे भी सटारां तों पचान हों दी है कि एक इस रंक दा अफसर है एक बड़ा है जाँ छोटा है इसे तरह उना ने जो मर के मारे हों देने कोई भादरी दे कम कीते हों देने उस तरह दे मैडल आते उना दी जेवते समने कोज चेन लगे हों देने जीदे तों उना दी पचान हों दी है तो एस तरह सारी दुनिया दे विचे वर्दी दा रंग उना दे चंडे दा रंग चंडे दी बंतर जड़ा के देश दा चंडा हुंद है वो सारे दा आपो अपने चेंड ने उदे विचे कोई ए नहीं है के देश चुपया बैठा है जा उदे चे तरम चुपया बैठा है पर अपने आपनों परगड करन दा एक छोटा संखेप सोखा तरीका है कि पाई एस देस दा एस तर्म दा एस बंदे दा आज जिनने उदी आप शान है उना जिमाने चे आज मांगू हाले बहुत कुछ पिछे सी पचड़ा होया सी आज मांगू सूलता नहीं सन ते आज ता फोजा दूरों दूरों लड़ पैन दियाने अपने बंब एक दूजेत सड़ दियाने तो पाँ जहाँ आज दूर मार कर देने उना जमाने अजता आमनों सामनी सिद्धे मत्थे जंग दे विच लड़ाई हुंदी सी, मौध आउंदी सी ते ओ सारा कुछ हत्थो हत्ती जड़ी लड़ाई है उदे विच नेज्जे तलवारां, तीर कमान ते बहुत हलके पंदर दियां, जड़ियां, बरूद वालियां, तोड़े दार बंदूकां सी, उना दी वर्तों कीती जांदी सी, उना दी दूर मारनी सी हुंदी ते ओ सारा कुछ फिर जड़ों फोज गुथम गुथा होके लड़दी सी, एक दूजी दिना टकराऊंदे सान, उदों पचान करनी अउखी सी, के साड़ा अपना सपाई केड़ है, ते दुश्मन दा सपाई केड़ है, ओस दी पचान वास्ते वर्दी दे च्यनता अर्न कीत ते जान दे सी, तांके लड़दे होए, अपने अनूँ ही असी ना मार दे ये, पचान ता सानूँ आजावे के सड़ा केड़ है, ते दुजी दा केड़ है, तो एस तरहां गुरु साब ने जदों सोड़ा सो नड़े नमे दे विच्छ सिखानू खंडे की पहल देके, एक बड़ी फाउज खड़ी कीती है, ते ओदे पके निजम बनाएने, ते उना निजमा दे विच्छ होर ना गलना दे नाल नाल एक निजम एवी सी के इना दे एक चिन होनगे, पाव के मेरी फाउज दे कपड़ा, अते पहरावा, अते उना दा जड़े हत्यार आदे का, एए अज अपना ते अनमार के देखिए, जदों फाउज दे विच्छ सपाई लड़न वास्ते जानदे ने, मैं खुद फाउज दे विच रहां, ते सानु सखाया जानदा सी, के तुसी अपना आ आसमान एक वड़े पिठू दे विच्छ, जड़ा जिनु के बैग अपना कैद ते फिर तो अड़े कोड़े सुईता अगा होना चाईद है, ते तो अड़े कोड़े आहत्यार होना चाईद है, फे सारियां चीज़ां दे नाल नाल वां ते जंग जान वास्ते तवीत बने होना चाईद है, के तवीत केड़ा जीदे उस फोजी दा नाम अते नंबर लिख क्या होवे कि जे फोजी ओस मदाने जंग दे विचे मारा जंद है तां उधी पचान ना आवे तां एस तवीतों उधी पचान की ती जा सकती है के केड़े देसदा केड़ी फोजदा केड़ा सपाई है तांके उधे प्रवार तक सुखसू उल्त अते खवर पचाई जा सके एस मसला सरीर दे अंगादा नहीं है मसला है के जेड़ी रहत निरतार्त कीती गई है एक फोजी दा एक पहरावा है एक फोजी दा डिस्पलेन है केस की तांबाद देविचे पाईरंती इरसिंग ने एदा जोर चोरनल परचार कीता है कहियां लोकां दे सिरां थे छोटे पटके केस कीयां बना देती हैं कही वरी औरतानों भी पटकीयां पगां केस कीयां बना देती हैं ते एस सारा को जे बात देविच चले है पर जेड़ा साड़ा ककार है एक ओक केस है वाल है ते ओही साड़ा एक अंग है मसाल देता उरते पंज ककारां विचे जे केस ने ते केसां द व्लाडर जिंद्गी जो रहे आंं ते करें वी कंगा करकर के असी के लिग्या Itc right back के लाइं चैया हिस्शा एसे तरह कशेरा लोग की लगुटियाँ पांदे वो पूरी तरह अपने सरीर नू टक दिया नहीं है यह लगोटियां ते जहां पर पारत दे विच तोती पौन दी प्रमपरा सी ते तोती पाके पैन के पहली गलता इना सारा कपड़ा उना जमानाच मिलदा नी सी दूजी गल तोती पैन के चुस्ती पूर्ती वाले कम नहीं कीते जा सकते इस करके कशेरे बारा क्यलन कीता गया किरपान हत्यार ऐसाड़ा उदिनल जंग जोद लड़े जांदे ने पर गुरु साब ने एक ते नियाक्या के केवल हत्यार रखना है करपान रखनी है ते हत्यारां दे ता और ते होर भी बहुत सारी हत्यार गुरु साब दे जमाने वरते गएने गुरु साब खुद तीर कमान वरत दे रहेने ने जे बाजी हुंदी रही है इसे तरह जड़े गुर्ज वर्गा जड़ी के पारा एक हत्यार हुंदा है कोहाडा वर्गा गणासे वर्गा एहो जी हत्यारांदी भी आम वर्तों दी रही है पाव है के जेड़ा मौके ते हत्यार कम आजाबे उदे वर्तन दी कोई मना ही नहीं है पर एत्यान रवे इना हत्यारांदा जमाना अज बदल गया है अज आदनुक हत्यार होर बहुत आचु की नहीं है ओकेस ही ने ते ए जड़ी परचार होए है ए पाइरंती इरसंग दे जथे बाड़ा ने कीता है अपां जे कुछ तबदीली करनी है किसे किसम दी ता पंथक डिस्प्लेंड दे विच रहे के बहुत समती दे नाड बहुत गुंती दे नाड सामिनार करके मीटिंगा क करके जथे बंदक ताउरते कठे होके कोई वड़ा फैसला लेन दा उपराला करिए ते नाड बहुत आन रखिए कि लोका नूँ एस कम बासे जागरू करना जरूरी है किते ककारां वित्ते उर्ज के ही ना रह जाईए नमी मसीबत ना चड़पवे कोई जंग ना आपसी एस भी रख देयां दस्तार भी मल लेने यां एक कोई चगडे बाड़ी गल नहीं है बहुत चोटी गल है तो इना नूँ बहुत हवा देन दी जरूरत नहीं है सवाल नमबर एक सो तरताडी पाई तरंजो सिंग टेवाना नौरवेतों सवाल कर देने कि सिक्ख तरम करा मातां बीचे विशवाश नहीं कर दा गुरु नानक सहब ने एक के में सोचया के गुरु गड़ी लेना जी नूँ देनी है ते लेना जी पूरी तरह कामजाब होगे उना नू लेना जी दी ल्याकत दा इना बिश्वाश के में हो गया इसे तरह अगों फिर इनने सवाल कीता है के गुरु गोविन सिंग ने गदी दी प्रमपरा ए बंद क्यों कर देती की सिखां दे विच एक भी उचे जीवन वाड़ा ग्यान वान इनसान गुरु गोविन सिंग नू नहीं मिलिया के उननों गदी बंद करनी पई ए रस्म गुरु पेरवाड़े हो सो परसेंट ता गुरु दी मत दा गुरु दी सोच दा आपना जवाब नहीं दे सकदे उनना दे दमाख दे विचे की सी ए असी पूरी तरह व्याख्या नहीं कर सकदे पहली गलता उनना गलानों समा पाँच सो साल बीत गए ने साड़े कोड़े कोई उनना दी वीडियो कानफरांस नहीं होई होई जड़ी के रिकार्ड दे विचे साड़े कोड़े होवे थे असी ओदे तों पता लाले ये के आई कारने गुरु साब ने इस तरह जड़ा कीता है पर इते गल ए है के सिक तरम करामाता चे विश्वास्ता नहीं रगदा पर एता सानू पता होना चाहिए दे के गुरु साब आम समाज दे लोकवा नड़ों किन्ने अकल बंद सन किन्ने अगां वद्द सन उनना दी बानी पड़के ही सही जे अंदाजा हो सगदा के उनना जम ते हारे जोगी के अज पंजाब दे विच उत्री पार दे विच जोगीं दा नामों निशान निलबेगा तो अनू ऐसे तरह समापाके जड़ा जालम हकूमत सी ओभी गुरु नानक साहिव दी विचारता रादे अगे हार गई एते महरा जारन जी सिंग दा राज कायम हो गय समापाके ते जड़ा जुलमी राज सी ओखत्म हो गया इसे तरह ब्रह्मन वादी पजारी वादी जड़ी कट्रता सी उनू गुरु नानक साहिव ने खत्म कर दे था एस सारा को यह सानू दस्दा है के गुरु नानक दी सोच किन्हें उच्चे लेवल दी सी किन्हें ओग्य जांचे वद्यारतीता सारे पढ़ने पर कुझ वद्यारतीयां दा दमाग बहुत ते चलदा है यह दा दमाग सदारन होंदाय ते कई यांदा दमाग तां किन्ने सारे साल बरबाद करके भी दमाग अगे नहीं तुरदा उन जिंदगी चों फेल हो जिंदेने अपनिया कलास्ता भी पास नहीं कर सकते पर कुछ बद्यारती गोल्ड मैडल लाए जांदेने उच यां डिगरियां लाएके वड़े आउद्याते पहुंच जांदेने बपारी बन जांदेने बद्यारती पड़ देता सारे कठे ने पर उना दे वीचे ल्याकत अड़ो अड़ों दी है एक गुर्णानक साहब ने होर भी बहुत सारे अपने सेवकानू पड़ाया है सिख्या दिती है पर पाई लेना जी सारे तो अगे निकल गे गुर्णानक साहब दी पार्खू अख ने उना नू पर्खलिया के ए नौजवान बहुत स्याना है लगातार एमेंट कर रहे है मेरी सिख्यानू इन बिन ए मंदा आ रहे है ते फिर उना दे बाँ सारीयां थामा ते गुर्बानी सबंदी ते कामतंदे सबंदी फैसले लेन दी योगता सबंदी ते उना दे अमतियां लेंदे रे गुरु साब ते ओ पाई लेना जी खरे उतर दे गए इस तरा पाई लेना जी नू उना ने अपनी थांते उतरदकारी योग जान के नियुक्त कर देता शायद दुनिया दे विच ए एक नमा मोड सी नवेकली पछान सी के अपने पुत्रानू पासे करके एक बार दे व्यक्ती नू एड़ी बड़ी जुम्मेवरी दे देती अपने पुत्रान दी नराजगी भी गुरुनानिक साहब ने खटी अप अपने पैना प्रावां दोस्ता मित्रा दी जड़े भी उना नरसबंद ते इनसान सान सारें दी नराजगी ता उना नू परवान करनी पई पर उना ने अपने किसे असूल ते समझाउता नहीं कीता गदी दी जुम्मेवारी पाई लेना जी नू ही दिती क्योंके उना दे बीचे गुर्णानक साहिब नू पूरियां योगता मा मैसूस हो गई असन ते पाई लेना जी ने किते गल्ती नी कीती सगों गुर्णानक साहिब जी दे आसा दे उते ओ पूरी तरह खरे उतरे ते उना ने एस लहर नू होर अगे वदाया ते ए लहर अगे तो अगे एस तर चल दी गई योगता दा जड़ा प्रगटा जिते भी गुरु साहिब ने महसूस कीता जी दे विचे चंगी योगता है उनुपा में उमर छोटी है वड़ी है वार्द है जा अपने करदा मेंबर है योगता वेह के उनुँ एड़ी वड़ी जुम्हे वरी ते थापया गया उन एक गल्दा ते अनरवे के दो सो चाली साल दा लगपाग समा बीत गया जदों गुरु गोविन सिंग जी जोती जो समाई ने तांकी इने समय दे दोरान सिखा दे विचे जोगता पैदा नहीं हो सकती के उन ए फैसले अपने आप लेलन ते उना दे उत्ते कोई गुरु बनके लगातार रेंदी दुनिया तक बैठा रवे ते आप से कुझी भी ना सोच सकन ते सवों गुरु उनानों हुकम दे वे के उन एउं करो लगातार गुरु साहिब सिखा नू ट्रेनिंग दे के एस कम दे योग बना रहे सन के अपना फैसला आप लेने तुसी आप बारदी समाल करनी है तो अनू दुश्मना टकर लेनी पेनी है तो अनू राज भी करन दा मौका मिले ता राज के हो जा करना है इस लगातार योगता पैदा कर रहे सन ते एकको व्यक्ति कोले सारी तागत न रहे जावे सगों एक लोग तंतर दे टांगनल जिनाक उदों चल सकदा सी उदे टांगनल गुरु साब ने सिखा नू ट्रिनेक देती जानकारी ज्यान देता ते एस कम बास्ते त्यार कीता के हुण 240 साल तकरीबन बीत गए ने हुण तोसी अपना कारज केतर दे विच आप परवावी होगो अपने कम आप करो असी अपनी गाइड लेन अप की गुर्वाणी दे विच ए सारा कोज हदैतां लिखियां पईयांने हुण तोसी आपने जिंदगी दे फैसले आप करने ने ते नहीं तां सिखा ने सदा ही एक तां गुलाम रेना सी के गुरु ही सारा कोई सानु करेगा गुरू पार हमें माड़ा होवे होसकदा समा पाके पता नहीं पुजारी टैप दे होर गल्त गुरू भी अगे आ जान दे एक सानू पैरांसर खड़ा कर देता अपने फैसले आप लेंड योगे सानू बना देता तांके असी आउन बाड़े समेच अपने फैसले आप ले सकीए पर दुखदाई पहलू एह है के एना समा बीत जान दे बावजूद भी गुरू गरंसाब नो सिख आज तक मत्थेता बड़े टेक देने उदे के लिखिया की है नहीं पता आप फैसले जड़े के ठीक फैसले होन अपने अते अपने परवार दे समाज दे पले वास्ते फैसले होन ओ लेंड दी योगता बहुत कट सिखान दे बीच है गुरू साहब ने गुरगदी बंद इस करके कर देती के हुण तुसी जवान हो चुके हो अपना आपा तुसी समाज सकते हो जिमें बालग बच्चा 18 साल दा हो जन्द है ता माता पिता नूँ खुद भी कह सकते है के मैं हुण अपनी रखी अपनी समाज आप कर सकता मेरी उमर एनी होगी मैं अपना व्याब गैरा करोण दा अधकार रखतां ते कही बारी माता पिता भी कहें देने के बेटा हुण तु जवान हो गये हैं हुण तु अपनी कमाई किर्थ आप कर हुण साड़े ते पार ना बन ए वड़ी उमर दे भी जाके एकना एक दन माता पिता नूँ भी एकना पेंदा हुंद है के पाई हुण तुसी अपने कम आप करो गुरू साभ ने भी सानू ट्रेनिंग देके सारे कमाच अपनी वलो निपन करके सानू जुम्यवरी सौंप देती के हुण तुसी अपने कम आप करो ते अगे तो अनू गुरू वाला जड़ा दर्जासी ओ गुरू गरंसाब नू देदता है अगवाई लेंड वास्ते बिद्यादा केंदर तो अड़ा गुर्बानी है इदे चों सेध लिया करो ते अपने संठत होके रिया करो प्यार परेटा अंगरल वतीरा करो ते हर तरह दियां खुशियां रह्मता बरकता तो डिनाल होनगी है इस करके गुरू सहीब ने गुर्गदीदा सिस्टम इबंद कर लिता सवाल नंबर 144 पाई तर्जो सिंग तेवाना नौरवेतों इनन दे सवाल अगेतों के चल रहे ने अगला सवाल है 144 नंबर के ग्यान गुरू है ता साड़े गुरूआ कोड ऐसा केड़ा ग्यान सी जो साड़े कोड नहीं है नाले कहा जानदा है असी गुरूआ वर्गे बनिये कोई होर कह दिनदा है गुरूआ वर्गा कोई नहीं बन सकदा इसनों सपश्ट करो जी इते इते आन देन दी लोड़ है के गुरुआ कोड़े ऐसा केड़ा ग्यान सी जड़ा साधे कोड़ नहीं है ए इना दा पहला इच परसन खड़ा कीता गया है इते आपो अपनी जिंदगी वल असी चाती मारिये के साननों तां साधे कारवाले भी पूरा आदर देननों त्यार नहीं क्योंके असी कोई कारवाले नों समारन वाला कारवाले नों उच्चा चुकन वाला उनानों पैरांसर खड़े करन वाला किसे बिरले नहीं कोई वड़ा कार्ज कीता हुंद उना दी असी मद्द शैद ना कर सके होई ये देश दी राजनीती विचे सड़ा की जोगदान है वड़े अउद्याते असी पहुंच सकते हैं के नहीं पहुंचे असी वड़ी उची विद्या हसल कीती है के नहीं कीती समाज दे विचे साड़ी कोई पशान है के नहीं है असी ग्यान दे खेतर विच कोई मार का मारया के नहीं मारया असी एना सारे पक्खातों आपने जिंदगी वलते आनमारिये के असी गुरुआ वरगा कोई कम अज तक कीता के नहीं कीता कोई वड़े कम करनवाडा ही ओह जा हो सकता है असी ते आपने करादे विच आपने पेट पूर गुरुआ वरगे बढ़नी सकते गुरु प्यारवाड़े ओ ए सोचन समझन दी गल है के गुरु सहबान कोड़े इना उचा ग्यान सी ते इना हिम्मत होसला सी ते उन्हा ने एक वड़ी टीम जथे बंदक टांचा खड़ा कर लिया सी ग्यान वड़ के लोकानू अपने प्लानक सहब दे ना लोक ओ समय ते ना जुड़े हों पर एते पकी गल है के उन्हा ने जड़ा लादितियां सी बूटा होड़ी होड़ी उगणा सी ए सिक पंददा बूटा वद के फुलके छांदार बनना सी फाड़दार बनना सी ते इने अपनी पछांड दुनिया दे व भी कम कोई कीता है ते उन्हा वरगे असी उन्हा दे पुतरता अकवोनेया पर उन्हा वरगे बन वास्ते असी ते उपरला भी कोई नी कीता बहती गिंटी सिखांदी अज ए है उन्हा ने इतहास भी नहीं पड़ेया उन्हा ने गुरबानी नू पड़ेया नहीं समझया नह अले दोले अपांचंगी तरह वेक परक सख़देयां पाठादियां लड़ियां बड़ियां चल रही हैंने कीरतन सारी सारी रात भी हुंदे ने ते सवेरे शाम भी हुंदे ने नाम समरन बेयंत हो रहे ने करांदे विच नितनेम हो रहे ने अरदासा हो रहे हैं याने दानपन हो रहे है चली है कटे जा रहे हैं ते इसे तरह बहुत सारे चड़को चड़क नगर कीरतन कटे जा रहे हैं पर सिखानू ग्यान अकल नहीं आ रही सिख समाज दे बिच अपने आपनू अगे नहीं वदा सके अज तक सिखानू गुर्बानी दा ग्यान बहुत कट है ते होर वड़े जड़े कारजने सिखाने नहीं कीते राजनीती विच सानू दूज्यां दा पिछलग बनना पैगया सुर्मनी कमेटी वाले जो विद्या दे कारजने सिखान दी समाल दे कारजने ओकरंतों लगपग इनकारी ने अते होर जड़े गुर्दवारा कमेटीयां ने उन्हा ने भी अपनी जुम्मे बारी दी पचान नहीं कीती अपने समाजनू समालन वास्ते उन्हा ने कोई पाएदार अधारे नहीं खोल ले ते उन्हा ने जड़ी पेटा गुर्दवारें दे विच संगता बलनों दिती जा रही है उन्हों वदी आट अंगदे नल आज तक पारुपकार दी पावना नल खर्च नहीं कीता फिर आपी सोचो असी गुरुआ वर्गे किते रहेगे असी ते गुरुदा नाम वर्थ के होर बहुत गल्द कमता कर रहे हैं पर गुरुवर्गा पारुपकारी कम गुरुवर्गा ग्यान एते सदे नेड़े तेड़े भी नहीं है तो एजड़ा चीजा ने इना वल सानु जादे ते अन्दे इन्दी लोड़ सी किया जान दा है कि गुरुवर्गे बढ़ी है इसकोई शक नी पुर्थ ने पिता वर्गा बननना है बलके पिता नाड़ों भी होर अगे लंगनना है ते पिता नों ते खुशी हुनी चाहिए दी है ते स्याने पिता खुशी मनाओ दे ने के वा जड़ा कुछ मैं नहीं कर सकया वो मेरे तीयां पुतराने कार वखाया मेरा नाम रौशन कर देता जदो इना नूँ पुछदा कोई के तो अड़े माता पिता केड़े ने ते जदो साड़ा नाम लएके एदस देने साड़ा मान नाड सर उचा हो ज़न दे साड़े बच्चे बहुत लाइक ने ते दुझे पासे ज़े बच्चे नलाइक हो ज़न ता माता पिता दा शर्म नाड सर नीवा हो ज़न दे गुरू साथ द बरगे असी बनना कोई शक नी पर ए एमे नी बने जाना गल्न बाता दिनार सानू इदे वास्ते लगातार मेंट करनी पैनी है ते गुरू साथ ने सानू किते नहीं रोकिया के तुसी मेरे बरगे नहीं बनना ते एते पाई लेना जी सिक सी ते गुरू नानक ने उनू गुरू बना देता बात दे विचे पूरी पर्ख पड़ चोड़ करके गुरू बानी चे अजे या पंक्तियां भी मिल दियाने पामे अज असी गुरू दा दरजाते हासल नहीं कर सकते पर ए गुरू ने किते नहीं आखिया के तुसी ग्यान अकल बुद्धी हासल नहीं कर सकते तोसी चंगे इनसान नहीँ बन सकदे ऋब्ञानी उत्म दर्जएदे निमुने दे इनसान बनोन वास्थे ही रची गई है गुरू सिख सिख गुरू है एक को गुरू उपदेश चलाए गुरू सिख है ते सिख तो अGए त्रकी करके गुरू बन सकदे चौंकड़े मार के गधियां ते बठाउन वाले नी बनाया, बलके आकलवन्द सानू बनाया ते आकलवन्द बन के समाज दे कार्ज करने होंदे ने, चौंकड़ा मार के अखामीट के बैठी दानी होंदा, पूझा नी करवाई दी होंदी, सेख तरम सानू उद्धमी मेंटी अते आकल बंद बनाऊंदे ते जड़े एक कहनदेने कई होर कहनदे है के गुरुआ वरगा नहीं बन सकदे ए साधे पुजारी तवका है गुरु साहिबनू करामाती टंगनल इना उच्चा सिद करदेने हर एक बंदा फिर अपने मननों समझाओंदा है के एहो जे कम जड़े सटेज ते दसे जारे ने मैता एहो जे कम नहीं कर सकदा इते केवल गुरु ही कर सकदा है फिर आपा ता जेह जेह गया ओह जी ठीक है एक एवल सानू होसला ही न करन वास्ते काणिया कडिया हुई याने जे केते गुरु साहिब नू साड़े बरगे इनसान पर गुणा नल पर पूर बहादरी नल पर पूर पारुपकार नल पर पूर जे एक महापुर्ख उचे दर्जे दे इनसान बना के पेश कीता जान दा तां असी भी उना वर्गे बंदा उप्राला करदे हिम्मत करदे पर उना नू करामाती किसम दा देवी देवतिया वर्गा उना नू बढ़ा के सादे सामने सिटेज जां दे रही लिखता दे रही पेश करदेता जिदे करके सादा होसला टूट जान दा जड़ियां गल्ला के ए सटे जानते सुनाईयां जारियां ने असी एहोजे ता नि बन सकते एता कोई करामाती शक्षियती एहोजे कम कर सकती है सो गुरु पेरवाले हो सानु गुरु ने अपने ती यां पत्र बनाये है सानु मात दिती है अगे वदन दे रापदरे कीते ने उनने गुरबानी दी रचना करके साड़े कोड़े एक वड़ा खजाना बख्ष दिता है अपा एस खजाने तो लाब उठाईये ते लगातार अ अगे वद ये अज असी भी में सदी दे विच अगों होर तरक्की होनी है इकी में सदी दे विच वग्यान की जुब है किते दी किते दुनिया अगे वद दी जा रही है सिखाने भी लगातार अगे वदन है ते इदे जो कोई शक नहीं हर इनसान ये कोश करे ता होर तरक्की होर अगे मान सनमान वो प्राप्त कर सकते है सवाल नंबर एक सो पंताडी पाई तर्ण जो सिंग टिवाना नौर्वेतों इना दा सवाल है जे गुरु गुरहन साहिव समझन दा विशा है ता इसनू मूर्तियां वांग मत्य क्यों टेके जान दे हन साढ़े बच्चे सकूलां कालजां दियां किताबां पढ़ दे हन काम कर दे हन मत्था थोड़े टेक दे हन की गुरु साहिब पी लोकां तो मत्य टकवां दे सन ए बड़ा गमीर विशा है कई लोकां नू ए दे नार बड़ी तखलीप होंदी है सुनके क्योंके प्रमपरा नू तोड़ना प्रमपरा दे बुरद बोलना काफी मुश्कल होंदा है एथे त्यान देना गुरु साहिब की मरदाना जी तो जदो नार राख दे सन उना तो मत्य टकवां दे होंगे हर वक्त जान कोई होर सिख जड़े गुरु नार तो रे फिर दे सी ओ हर वक्त मत्यटे की जान दे सी गुरु साहिब नू जा फिर गुरु साहिब दी गल नू समझ दे सी अते मन दे सी की पाई लेना जी मत्यटे कन दे नार गुरु गदी दे उत्ते बराजमान हो गया इड़ा उचा मरातवा उन्हाने हासल कर लिया उन्हाने गुर्णानक दी गल्दनू समझया सी मन्या सी के ओ कम कीते सी जड़े गुर्णानक साथ चौंदे सी ता ऐसे तरह अगे तों अगे एस सिलसला चलदा गया है ते हुन जदों असी आज एवेख देया के मिसला दे टैम ते गुर्णान सावनू लुका के छुपा के रखिया जान्दा सी ते ओदों इस तरह परकाश करके मत्थे टेकन दा मतलब ही नहीं सी हुन ते ए सोचलो जरा गहराई नड़ वेखो पुजारियां नेता सानू गुर्णान सावनू मत्थे टेकने शुरू करवा देते पूजा पेटा सातों लेनी बहुत वड़े पैमाने ते उन्हाने शुरू करवा ले है परते आन्दे ओ वगयान किनना अगे लंगे है अज साड़े करा दे विच टीवी दे उते असे गुरू गुर्णान साव दा पाठ हुंदा सुन सकते हां उते मत्थे कन दी कोई लोड नहीं है ते ना अज ता किसे ने शायद टीवी दे उते मत्थे क्या होगे ते फिर साधे कोड़े पाइन ड्राइव दे विच गुरु गर्याँ साव दे संपूरुन पाठ ते अर्थाँ वाले अंग्रेजीच हिंदीच जड़ीयां पाशामाच मिल सकते है उनू आपाँ डाउनलोड कर सकते है तान ना वगियान उते पाइन ड्राइव नू मत्ता टेक प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् चों पैसे कडाउन वास्ते आप बैठे बठाएने आश उडाउन वास्ते ए विलड लोका ने पुजारियां ने एस रासानू पादता है गुरू गरंसाब मत्थे टेकन वाला नहीं सी बलके एता समझन वाला सी इनू समझ के जिंदगी जोन दे टंग तरीके सिखने सी साड़ी मजबूत जथे बंदी एकको तरह दी विचारता रावाली बननी सी कमता एकरनवाले सी पर एसानू सखाए नहीं गए आज जिते भी गुरू गरंसाब है उदी मैमा एस तरह गाई जान दी है जिमें के कोई करामाती शक्तियां वरतन गियां ते सिख अखा मीट के बैठे रहने गे ते गुरू गरंसाब दी है शक्तियां आपी सारे कार्ज समार देन गियां जदों के आले दो आले चाहे बमारियां आउंदियां ने चाहे जंग जुद लग देने चाहे कोई होर कटना हमा वापर दीयां ने बेई मानियां कतलो गारत चोरियां ठगियां बहुत कोई होंदा है मंतर पड़ ले जान देने ते आसला के बै जान देने के शायद साढ़े कम इस तरह हो जानगे इस तरह नहीं होनगे अनेका थामा ते गुरु गुराण साव दी बेदबी भी मूर्ख लोका ने कीती है ते ओधों गुरु गुराण साव दे बिच्चों कोई करामात नहीं निकली अपनी बेदबी होनों गुरु गुराण साव ने नहीं हटाई ते सि गाड़ी कांड़ा मसला कितनी देर तों चल रहे है ते दोशी आज तक सरकारा नू नहीं लबे पहला अकाली सरकार सी फिर कांगर सरकारा आगी किना समा बीट गया आज तक दोशी नहीं लबे के गुरु गराण साब दे पत्रे उते कीने पाड़े सी दो सिख उते अपनिया ज शीता आए बंदे सी तुसी इननू सजा दे दे ओ जहां गुरु गराण साब ने अपनी राकी आपनी कीती बलके सेख राकी कर देने अपनू एगल मजबूत मनन सभिकार करनी चाहिए दिया है के गुरू गरंट साथ ग्यान दी पोथी है ग्यान दा ग्रंथ है ग्यान दी पोस्तक है जिमें कुरान नो पोथी किताब आख्या जन्द है है ते उना दा ओभी ता अर्मक पोस्तक ते असी भी ए मन के चलिये के कुरान बाइबल आते दुनिया दिया हूर पोस्तकान जडिया ओभी ग्यान दे सूमे ने उना दे अपने टंगनाद उना जन्देने ओ उना दे विश्वाश करदेने साड़ी भी एपोथी ग्यान दा समुंधर है असी एदे तो ग्यान लेना है पर आज सिख पुजारियां दे आखे लाके एदियां मूर्तियां वांग पूजा कर देने अगे मत्य टेक देने, चड़ावे चड़ाऊंदेने, दिगगां कराऊंदेने, पोग भी लगबाऊंदेने जोता भी जिगाँ देने तलियां भी खड़काँ देने ते रमाले भीछ रओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओओ पुजारी तवके ने शुरू कर देता है, सानू गुर्बानी दी समझतों दूर करता, ते पूजा दे टंग तरीके इने इजाद कर देते, सड़ा पैसा भी रुड़ गया, ते नाल सड़ी अकल भी रुड़ गी, असी इनू समझना लगपग छड़ देता है। ते हुन इनू ते शंगार के समार के बहुत कोई एथों ताक कारकार गड़ियां दे बिच भी पुजारी तवका गुर्पुर्बान दे टैम ते, जा होर किसे अजे है समागवां ते, गुरू ग्रण साब नू गड़ियां, कारां, ट्रालियां, मोटरां आदे की जराख के नम सफला कर लो, हुन शर्मिंदा हुन दा बंदा जेड़ा भी बार आउंदा है, मत्था टेक दा है, ते मत्था कोई खाली है, थोड़ा टेक दा है, दस दा, पिजादा, सौदा, कोई नोट मूरी रख दा है, पाव के असिदे रूप दे बिच पजारी तवके ने, पसावदान होन दी लोड है, गुरु ग्राण साब नोट पैसे दी लोड ने, ओता प्यारियां दी लोड है, पर अगे गुरु ग्राण साब नोट कर देता जांदा है, इनों पड़न पड़न होन वास्ते, इनों समझन समझा होन वास्ते, इदियां उचियां विचारा नों दिल्च बसाउन वास्ते कोई भी अपराला नहीं कीता जान्दा जे सिखानों अकल आगई गुर्बानी दी समझ आगई ता ए पूजा बंद हो जानी है ते पुजारी दियां दुकान ना बंद हो जानी है ने इस करके बहुत सुचेत होन दी लोड़ा है ते गुरू साइब ल असी एवी आखी जाने है सिटेजियां ते के गुरू साहब ने जाता पाता तोड़ के सारे नू बराबर बनाया उन्हें स्थरोबर बराबर इशनान करन वास्ते बना देते लंगर भी बराबर बठा के सारे नू शका देता संगत दे बीच भी सारे नू बराबर बठा देत ते बराबर दादा टंडोरा भी पटे जाने या ते गुरु गराण साब नू असी बहुत उच्छा आख के मत्थे भी टकवाई जाने या उच्छा ग्यान करके है ते आज ज़दो असी गुरु साथ बारे गल्ला कर दे या ता एहुई कई जाने या उना दा इस तरह मत्थे टेक दे सी एस तरह पेटा पूजया लेओं दे सी ओ सारा कुछ थाँ जान सी पाई गुरु साथ वह समाज दे पले वास्ते कम कर रे सी जंग जुद लड़रे सी उना सिखा वास्ते सपाईयां वास्ते कोड़े वास्ते राश्द पानी लोकी लाएके या उंदे सी ते आके प्रबंद कानू समझा दन्दे सी के आप आई असी फलाने पेंडिचों ए कुछ लाइके आयां तुसी एनू सविकार करे हो ते गुरू सावनू ने ता एवी आप कैदता सी के पाई हुन अग्येतों मत्थे टेकन वाला सिलसला बंद हुन वाई गुरू जी का खाल सा वाई ग पसदे बीचे भी फते पोल लगी कोई विरले ने जड़े याद रख दे ने ते गुरू गुर्ण साव दे अग्ये ख़लोके भी जे फते ही बला दया करिये ता कोई बुराई नी सगो चंगी गल है साणू ते गुरू साहब ने ब्राबरता ता दर्जा दिता सी ते गल्लानों ये समझे रखांगे ताँ फिर सानों सारी गल समझ आजाबेगी ते जडियां पुजारी नियां लुटाने ते सानों कुराहे पाया है उदे तो असी बज जा मागे सवाल नंबर 116 पाई तरिंजो सिंग तिवाना नौर्वेतों इना दा सवाल है केसान दी की महता है पंज कारां दी आज कोई महानता है के नहीं है ए इना दा सवाल है गरुब प्यार वाले हो केसानों कोई भी पिछले समयाच कटान दा नहीं सी सारी दुनियान्दे लोग केस रख दे सी आउरतां सिरदे केस रख दियां सी ते मनुखान दे दाड़ी भी हुंदी है और दाड़ी दी समाड़ भी कर दे सी जदों भी पराणे महापुरुखानो जा उना दे बुतानू फोटोानू ते उना दियां लिखतानू असी पढ़दे विचार देयां ता उसारे ही दाड़ी केसां वाले सानू पढ़न सोननू वेकरनू मिल देयां उना दे इसायां दे विच भी दाड़ी केस रखे जान दे सी मुसल्माना दे विच भी केस रखन दी प्रमपरा सी ताँ दाड़ी भी कोई नी सी कटाऊंदा पर कुछ सटाइल उन्हाने वक्रा चुन लिया सी के अगों मुँ दे कोड़ों बुला दे कोड़ों कुछ मुच्छां कट देनिया एदा कार्ण कोई भी हो सकता है पर फिर भी ओ केस रख दे सी एक एवी प्रमपरा प्रातन समय चे चल दी आ रही सी के जदों किसे दा अपमान कीता जान दा सी ताँ ओधी पग उतार देनी सेर टकन वास्ते छोटी जां बड़ी पगां लोकी बन दे सी दस्तारां से जान दे सी ते ओधी पग उतार देनी जे होर वड़ी गलती किसे ने कीती है मौत दी सजा कट तो कट किसे नू दिती जान दी सी ते ओधी केस कट के अपमान कीता जान दा सी ते इस तरह ए लोकां दे विचे दुनिया दे विचे परचलत रही आगला ने के केस दाड़ी कटने ए बेजती करनदा एक टंग सी समाज दे विचे बंदा मूँ दुखोन जोगा फिर नहीं रहनदा सी उन्हों अपमानत कीता जानदा सी कही बारी गदेते बठाके काड़ा बोल बाला होए है ता उन्हा ने भी एथे सक्त हुकम लागू कीते खास करके और ये वदे टैम ते बहुत हुकम किहा जंदा है के ये लागू होए के तो अनू या ते मुसलमान बढ़ना पवेगा जा फिर तो अनू दाड़ी केस कटा के अपमानत होके एथे पारत दे दी अजाइत नहीं होएगी शकार खिडण दी अजाइत नहीं होएगी कोडे ते सवारी करन दी अजाइत नहीं होएगी इस तरह दियां सक्त पबंदियां और येवदे समें ते लगियां सी ते उन्हा पबंदियां दे ब्रद बगावत कीती गुरू साहिब ने सिखानू सा मान नल जंग जुद लड़दे होई हिकांडा के दोशमल नो सभक सिखा के मौत कबूल करन वास्ते त्यार कीता पर हार मन के दाड़ी केस कटा के जा अपमान तजन्दगी जोना उनने सभी कारना कीता तो इस तरह ए दाड़ी केस अते जड़े होर इस तरह दियां चीज़ा हूं दियांने ए इज़त नड़ जुड़ियां हूं दियांने ते किसे दा अपमान करन वास्ते दाड़ी केस कट दे जांदे सी आज अपनी मर्जी नाल पामे नौ जवान दाड़ी केस कटा देने पर आज दे जमाने ची भी जे में चल पतेिने के मैंनू इस तरह एस बंदे ने अपमानत कीता है एस जड़ा परतीक हुन दियाने चीज़ां इस करके ए Això सदा वास्ते किसे भी कौम दी जिंदी दा हिस्था बन जांदी याने इसे तरह पांजव ककारां दी गल ऐ taraf पांजएक कार फौज दी परती वास्ते उदों दे पक्के चेन सान फौजियां वास्ते आज भी बरदी निरता अरता है। उना जमानेश भी गुरू साहभ ने ए फौज़यां वास्ते बरदी नह्चत की ती सी के कड़ा भी तो अड़ा एक जिंदगी दा हिस्सा है ते तुसी जरूरी रखने तांके पता लगे के ए मेरी फोज़ दा एक हिस्सा सपाई है तो उसी केस जरूर रखने ने दस्तार सजाउनी है किरपान कोड़े होनी चाहिए दीया है पहरावे दे विच्छ कशेरा आते केसां दे नाल कंगा तो अड़ा होना केसां दे सपाई वास्ते ए ची किसे ते पबंदियां जबरी नहीं ला सकते हलात अनसार बहुत कुछ बदले जांदा है समय दे नाड बहुत सारीयां लोडा नमियां पैदा हो जांदियांने पराणियां कई चीज़ां सानू वद्धू लगन लग पेंदियांने एव हरेक व्यक्ति दा अपना निजीप हैसल ते एतों ताक जंग जुद्ध समय अपने गुपत कोड वाली पाशा बोली भी बनाई गई सी जमें के नहेंग जथे बंदियां विच अजे भी किते किते पर चलता है ते पाईकान से लाबबा ने सिंगा दे बोले महान कोश दे विच सारा वेरवा देता हुए है के ओ बोल देनू सवालाख कैना इस तरह दे ये लंगर खाली ये लंगर दे विच अनदाना नहीं रहा तां लंगर मस्ताना हो गया कैना इस तरह दी शबदावली भी इना ने अपनी बदली से ए सारी फोजियां दी शबदावली सी फोजियां दी वर्दी सी आज असी जोन दे टंग क अपना सकते हैं कोई अजेही पबंदी नहीं है ते हुन फौज दे विच परती था पारसरकार अपने फौज दे राही देश दी राखी कर दी है असी वक्री फौज ता अपनी राखी नहीं सकते जे कोई इस तरह दी फौज रखेगा उग केवल नाम मत्र फौज होवेगी अपने आपनू गुरू की लाडली फौज ता कहीं दियाने पर कदे सिखांदी राखी वास्ते देश दी राखी वास्ते उन्हाने कोई जंग नी लड़या ना उन्हां दी सकलाई है ना उन्हां कोड़े ओस तरह दे को हत्यार ने केवल फौज जी अखवा के अपने मननू ओ तरवास दे लेंदेने खुश हो लेंदेने पर पारत दी फौज ओ बड़े टैंक तोपां बंबर जहाज अते मजाईला आदक देनल देश दी सरद्दा दी राखी कर दी है अज फौज ओ है जड़ी पारत सरकार ने परती कीती हुई है साड़े अलेता उना समया दे विच गुरु सहीव ने फौजी परती की ती सी ते उना ने बड़े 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 मार के मारे आज उना दा नाम वर्त के होर कई लोग गल्त काम भी करी जंदेने उना तों भी सुचेत रहने सवाल नंबर एक सो संताड़ी पाई तरंजो सिंग टेवाना नौरवेतों इना ने अगला सवाल पुछे है कि मैं कयां लोकां कोड़ों जड़े के सिटेजी बुलारे ने उना तों सुनिया है कि केसा राही मनुख नू अनरजी मिल दी है पर जड़े लोक केस नहीं रख दे कि उना नू अनरजी नहीं मिल दी कि उस्याने नहीं हन इते गुर्म प्यारे ओ ते अन्देन वली गल है जदों वग्यानक अदारते साड़े कोड़े गल करनू ना होवे ता बिशवास दे अदारते सुनिया सनाया गला दे अदारते ज़ा उनने पेलान लिखी या किताबाँ विच जा पेलान दे चल रहे देरिया बर बंदादे विच्छों जो सिखेा जो सुनिया जो पड़िया ओही ओ किसे ना किसे टंगनल बना समार के सिटेज़ा दे पेशकरनदेने नमींता उदे विच गट तो कट हूंदी जढ़ा बड़े अउदे दार जते दार परदान परबंद का उधिया सटे जाही खत्म करवादने ने इस करके नमीनता वाली गल सिक तर्मदे बिच बहुत कट आ रही है जदों के गुरवाणी नमीनता नूँ वग्यान नूँ आते विकास नूँ पहल दिन दी आ रही है रही गल केसां दे बिचों अनर्जी मिलन दी ते ए जड़ा एक पक हो सगदे जिंदगी दा पर सारी अनर्जी बंदा खुराकां पूरियां ना खावे ते जिंदगी दिया हो लोडां पूरियां ना करे कसरत ना करे कम ना करे दमाग दी वरतों ना करे कले केसां नू राके तो पे बैजावे के मेरे केसां चो मेंनू सूर्ज रही अनर्जी आजावेगी तां सारे मेरे कार्ज रास आजनगे ये ठीक है के तोप सड़े वास्ते बहुत जरूरी है जदों ठंडे मुलकां दे विच तोप निकल दी है ते उन्हा लोका नूं भी पता है के चमडी दी रुपए जन्दी है तां जड़े देसां दे विचे सुक सू उलता बहुत ज़ादा ने ते उन्हा दे बातावरन भी साब सुतर है पर उन्हा दा कई वारी ए सो परसेंट सही नहीं है पर मैं उन्जे दासरे जानकारी वास्ते कई वारी अंदर दा इम्यून सिस्टम उन्हा कमजोर होजेंदा क्योंकि अंदर दे سहल किसे बमारी नर लडन योगे नहीं रेंदे क्योंकि जड़ो बमारी लगनी ही कोई नी ता सहल उते सुस्ट हो जान देने के उन्हानों कफे लडन दा अपना कम करन दा ता जड़ बहांदा मवका ही नहीं मिलेया ता है computation अयन्हा दे अंदर दाखल होंदी याने उनना मकाबला करन वास्ते ये त्यार हो जांदेने पार जड़े नड़े जड़े दे उते बारला जड़े हमलावर तागत पर होंदेने वो बंदे मर जांदेने ये थे ये त्यां रवे के कल्ले केसा नड़े ही तागत नहीं होंदी ये ता केस दी महान ता दसनवाले इनु जादे बदा चबा के पेस्ट करने ने एदान दी गल नहीं है उन्च केस बड़े सोने लग देने ते जिनू भी चंगे लग देने उबड़ी कुश नर रखे ते जीड़े इनू केसा नू कटादन देने उना नू नफर्त करनी या ब्रोध करना एक कोई सीयानप नहीं है लग पाग आउरतां ता इदर पारती खिते चे अते एशियन मुलकां चे मसलमान चे आउरतां ता केस रखती हैं ने पचमी मुलकां चे विचह आउरतां भी बहुत सारी इंकेस कटबादन दियाने एज आज कम ते अदारत अपनी चोन मनुख ने क करनी है कि उन्हें अपने के सानू के हुजे रखना है के में रखना है ते रही कल इदे बिचो अनर्जी मिलन दी अनर्जी दा एक छोटा जा पक इदे रहीं सानू वालां दे रहीं तो पदे जड़े कुछ तातने साड़े अंदर जा सकते ने पर सारा कुछ वालां दे रहीं इनना नहीं हो दा जिनना केस टे जांदे उते परचार देता गया है ते जिड़े केस कटा हूं देने ता हूं नुकम जोर हो जांदे फिर हालांके उते ठंडे मुलक ने ठंडे मुलक कांदे भी ता तो पूबी कटा है ते केस भी नहीं है गयो ना दे फिर ओ विचारे की करने ते साड़े देसां ते विच आसी बहुत कुछ इते देख लिया के केस भी रखे होई ने तो भी बहुत पेंदी है पर जी ता अकल बंद नी होई सानुता अनर्जी वलो अजीवी मुश्कलां आ रही हैं ने चंगी खुराक दी हदायत डाक्टर अजीवी कर देने पारत दे विच ता बहुत सारे बच्चे को पोशन दा शकार ने पाव के उननों चंगी खुराक नहीं मिल दी ते पंजाब दे विच भी चंगी खुराक दी था ते नौजवान नश्यावर रुड़ दे जा रहे ने केस ता दी ये एनी ही महत्ता है मान ले जावे ता फिर केस की उननों लिखतां दे विच पता नहीं लगदा फिर केस क्यों कटां दे ने जड़े केस कटां दे ने उक मजोर क्यों नहीं पैजान दे ये बहुत कुछ ये गल्ला विचारन वालियाने जोस दे विच आके सटेज दे होते कुछ लोग एहुई ये गल्ला सना आजम देने इना दा सिद्धा उसतरां दा सबंदल नहीं के अनर्जी मिल दी है, हाँ हर एक अंग दी कोई ना कोई महतता हुँन दी है, ऐसे तरह नौ हादी गहल नोर असी ओक अड़े यहां जड़ए न कारा हो जांदेने, जड़े खुण देनाब सबंदत उंगला देनाब चमड़ी देना 179 ने उननों कदे कटके बिखो फिर अपी तुसी देख साकने हो ते उनन दे कटन लाल तत्खलीप उन्दी है ते जड़े अग्जेवदे होे ने उनाने कोई तकलीप नहीं अपसे तरह ये नौ के ते जादा बदा आ ले जांड तब बंदा कम करन तो रही जांद है कम भी नहीं करेगा क्यों कि नौ ता कम दे बीचे रुकावट बन गे कई बारी ता नो इनने बदा अलेंदेने लोग क्यों ने चे मैल पर दी है ते कई बारी बमारियां दा कारण भी हो सकती है ते एक टीवी दे उते वखाया सी कि ते ख़बरां दे विच्चे शायद अखवार ची भी आया होवे मैं खुद बेखे है ओ सारी ओधी जीवनी लिखी होई सी के ओस बंदे ने 35 साल तक अपने एक हाथ दे नो लगातार नहीं कटे 35 साल तक ओधी उमर तकरीबन 60 साल दे नेडे तेडे सी 35 साल नो ना कटन करके कई फुट लम्मे ओधे नो होगे दुनिया दे रिकार्ट उने बनाते नो होटे पर खबा हाथ उदा नकारा हो गए क्यूँके और उसका हाथ देना ओ कोई कम नहीं सी कर सकता इस करके हाथ तों कम ना लेन करके वो हत्थ बेकार हो गया इसे तरह जे असीं किसे भी सरीर दे अंगतों जूरूरी कम नहीं लमाँगे वो नकारा हो जांद है नो जे जड़े लोक लम्मे रख लेंदेने वो कमतों नकारा हो जांदेने अपने हत्थां दी फिर वो वर्तों नहीं कर सकनगे असीं अपने हलाद दे अनुसार जेंदी की जोनी है केड़ी चीज दी किते लोड़ है लोकवान यां गलाची नहीं होना जातां पिर सिद्धे चंगे डाक्टरनों पुछना है जां पिर आप खुद पढ़ लेके स्याने बनके आप चंगा फैसला लेन दा उपराला करना है किसी दा लाई लग जां पिछ लग नहीं बनना सवाल नंबर 118 पाई तरंजो सिंग ते बाना नौरवेतों इना दा इस सवाल है कि कई बारी कम दी मजबूरी विच दाड़ी केस कटाउने पैंदे हैं कि रोजी रोटी लई दाड़ी केस कटाउने जरूरी ने कि रोजी रोटी जरूरी है कि दाड़ी केस जरूरी ने गुरूम प्यारेओ ए आपो अपने मानसक बंतर है जुरूरी नहीं के हर थांते दाड़ी केस कटाउन दी तो अनू मजबूरी होवे के पहला दाड़ी केस कटाके आओ कम तो अनू फेर दे मागे एता बंदे दी अपनी इच्छा शक्ती है के ओके हो जा कम करना चाऊंद है दुज्यां दी अदी इनगी दे विच रहे के कोई भी शर्त मनननू त्यार है के अपने सवाइमान नड़ उजयोंदार रहना चाऊंद है उन इस तरह था अपने पारत दे विच पंजाब दे विच अपनी ही मर्जी दे नड़ किसे दबाव तो बिना कोई रोजी रोटी दा मसला भी नहीं है बहुत सारे नौजवान दाड़ी केसां कटाद देने ते बहुत सारी लड़कीयां भी केस कटाद देने ते अपन एथे देख रहे हैं एथे कोई रोजी रोटी दा मसला नहीं बहानापा में इनसान कोई भी लावे सब तो ज़्यादा जरूरी उदा अपना उदे की हिस्सा हुंदा है अपनी इच्छा शक्ती हुंदी है अपनी स्टडी हुंदी है जे कम एक तो अनू किते मुश्कल बन दी है कि मेरे दड़ी केसान दे कारण इathe मेंन। कम नहीं करण देता जावेगा तो होर कम बहुत ने करन वाले हाँ ये तुसी आप त्यार हों कि मैं एही कम करने है मेनू दड़ी केसान दे लोड़नी एक फैसला तो अपना है एक कव्मी तौरते इना जड़ा फैसलें वास्ते असी कुछ भी नहीं कह सकते के फोरी तौरते केड़ी चीज तो अड़े वास्ते फैदे बंदा है केड़ी नुकसान दे है कई लोग एहो यह थामाते साड़े बंदे कम करदे ने जिते के खान पीन दा समान बंदा है दवाईया बंदियाने जा होर फैक्टरीयाने जिते के केसां दाड़ी दा कोई वाल जे बिच पैजावे ता उनना नु लगदा है के बहुत वड़ा नुकसान हो सकते है उते उन्हाने टोप बना देते ने दाड़ियां ते चड़ाउन बाले इस तरह दे गलाफ ये बना के दे देते ने बीबियां वास्ते भी इह जा कुछ बन चुक्या हुए है ता ये सारह को ये फैसला उस हलात दे अनुसार त territories करना है के मैं эт अपने आपनों फिट कर सकदा के नहीं कर सकदा ता ए सारीयां चीज़ां ओस हलाद दे अनुसार ने दूर बैठे बंदे नू सारीयां गलादा उत्वों दे हलादा इनना पता नहीं हुंदा ओ फैसला तुसी खुद करन जोगे आप बनना है त्यार होना है ते रोजी रोटी ता उनों कई लोग ता अपना दीन अमान वेज के भी रोजी रोटी कमाँदे ने कई अपने सवाइमान नाल भी रोजी रोटी कमाँदे ने ये ता एक तरह दा बहाना हो जांदा है कि मैं एक कम करां के ना करां सांजे ताउरते निम्रता सहत बेंती ए है कि किसे भी कामनों दाड़ी केसा नाल ना जोड़ा जावे कि जे ए मेरे दाड़ी केसा ना हुंदे अज मैं यहों कर लेना सी तो अनु पता है कि पार्लिमेंट मैंबर कनेड़ा, अमरीका, इंगलायनड आ ते होरना देशां देविच पार्लिमेंट मैंबर सिख रूप वाले चुने जान देने ते उप मंतरी आदिक भी बन जान देने ते फिर वड़े वड़े ओद्यां ते होर पहुंच जान देने बपारी बन जान देने ते उन्हानों कोई नहीं कहनदा के तुसी दाड़ी केस कटा के आओ एटो अड़ी अपने मन दी इच्छा शक्ती है के तुसी आपने आपनों किस रूप देविच बनाना चाोने हो किस रूप देविच बखना चाोने हो ते जिते किते सरकाराँ वलो पवंधियां भी है गियाने ता होड़ी होड़ी असी उना नू समझा भी सक देया के साड़ेता जी दाड़ी केस रखन नू दिल कर दै असी इनू कौमी तौरते जरूरी समझ देया सानू एस दी अजाज दिती जावे बहुत सारी या सरकारा ने दस्तारा नू दाड़ी केस दानू अजाज दे देती है, सिख ओ समाल सकते ने, रख सकते ने, ते पंजाबी नों भी पणवन दी कहिया देशां देविच अजाज ते मिल चुकी हुई है क्योंकि पंजाबी यां दी गणती बहुत देशां चे काफी सारी है, इता तो अड़ी जोगता ते निर्पर है के तुसी अपनी अमंगा बनावन वास्ते, लोग तंतर वाले टंग तरीके अपना के सरकार तक अपनी अवाज कि में पचाउनी है, एहुट तुसी फैसला करना है, हर एक गल, दुज्जा बंदा, तो अड़े हलात अनुसार, ओ फैसला नहीं सुना सकता, तुसी मौके दे मताबक इसका मदेविच लगना है के नहीं लगना, डाड़ी केस रखने है के नहीं रखना, एह सारा कुछ तुसी अपने हलात अनुसार, अपने दमाग का अनुसार खुद फैसला करना है, सवाल नंबर 119, पाई तरंजो सिंग टिवाना नौरवेतों, इना दा अगला सवाल है, के रुजी रुटी वास्ते ग्यान जिरूरी है, रुजी वाला ग्यानता सुकूला कालजां विचों भी मिलदा है, बाहर ले लोक गुर्मानी नहीं पढ़ दे, पर बहुत चंगे इनसान हन, फिर गुरु ग्रहन साव जीदी की महत्ता रह गई, गुरु पैरवालेों, जदों गुरु ग्रहन साव जीदी रचना कीती गई है, ओदों होर कोई पढ़ाई एथे नहीं सी, ब्रामन बाद दी पढ़ाई सी, ओभी उना दे अपने तर्म पुस्त का सन, वेद सन, सिमर्तियां सन, पुरान सन, होर बहुत सारियां किताबां सी, जडियां के संस्किर्टे विच लिची उयां सी, ब्रामन डडo अन्हादे उते कपजया सी, जमें ऊचाउंदा सी, उन्हाद कथा कहाणियां बढ़ाके उन लोकान सनाउंदा सी, थे बहुति अभादिनू ब्रामन ने अपने कपजे बिच रखिया हय सी, अपने गुलाम बढ़ाया हुय सी, थे होर कोई सक केवर पढ़न लिखन वास्ते कुरान ही मजूद सी होर कोई तरम पुस्त का विद्या देन वास्ते नहीं सी कुरान दी विद्या ही उना वास्ते सब तों उत्तम दर्जे दी विद्या सी ते उसे दे राही समाज नूँ चलाओं दे सी ते राजनीती नूँ चलाओं दे सी जदों गुरु साहब ने गुर्बानी लिखी है ओधों भी 560-500 साल पहला हाले होर सकूल काले यूनिवरस्टियां होंद विच नहीं आये सी इस करके सारी दी सारी विद्या तर्म दे राहीं लोकों तक पुचाई जान दी सी ते गुर्बानी दे विच नवेकली विद्या देती गई पाव के जात पातनू खत्म करन दा उपदेश है और तानू बराबरता दा उपदेश है ते जड़े वाकी दे वद्धू कर्मकांड ने तीर्थ जातरा जदू मंतर ता गेतवीत पुछना दसना आवा गबन चुरासी लख जूना बहुत कोई है उना नू रद करके सिद्धा साध्धा सौखा जीवन गुरवाणी देवे जोन दे टंग सुजाए होई ने ते संगत करके ए गल्ला सिखनियां सुनियां पावके संगत दा मतलब है एक सकूल एक सिख्या दाएक केंदर एक तरमसाडा जिनु आज गुरदवारे दा रूप दे दता गे है एदे विच ही सारी सिख्या मिल दी सी यते होणते अनरवे एहुई विद्धा पढ़के ओदों समाज दे कार्ज की ते जांदे सी एह हुई विद्धया पड़के असी की करना है ते की नहीं करना अज भी असी कहँ दने आ वर्त रखना ज़ुरी है के नहीं ज़ुरी तासी गुर्बानी दी पंक्ती सना दने के पाई गुर्बानी कहें दी यह छोटड़ां अन करैपखंड ना सुहागन ना ओयरंड बरत रखन दा कोई फैदा नहीं है। तो इस तरह गुर्बानी दे राहीं सिक्कानू अकल दे रा पाया गया। ते रही गल अज अज दुनिया दे विच्छ होर विद्या बहुत आ चुकी होई है। और विद्या भी पढ़नी बहुत जिरूरी है। तरह दे विद्वाना दियां किताबां रखिए वद तो वद ग्यान हासल करिए अपने समाज नूँ मौके दे मतावक फैसले करके उन्हानू चंगी मत देए चंगे इनसान बढ़न वास्ते उन्हानू प्रेर न देए अपने समाज दा तां असीं पला करांगे जे बौपकी व असल करनी ओ अपनी थांते मुवारक है गुर्बानी दा एक पक एवी है के असीं गुर्बानी नूँ सतकार दिनने या सड़े महा पुर्खाने सानू अंध विश्वास चों मूड ता चों अते जड़ वस्तू जड़े असी बने होए सी ब्रह्मन आदक दे पजारी दे गु पर काइब करना रहा है असी एक आने है के असीं गुरु गर्ण साथनू मननबादे सिखां पामे सारी यां ब्रह्यां गल Administration सारी पर लुआ के पर पहर्वास कर दे या फ फिर भी थी बंदी एक साढ़ी साज एक साढ़ी बौगृ गइंटी जड़ी के जे बोटां दे विच्वी गल करीए लोक तनंतर्ट अंग देल जे किते सिक्छ रूप देल जे सिक्छ विचार देल इल सरकारां भी बंदियां होन और जत्थे बंदी कर सकांगे तब बहुत सारे मसले जे असे कौमी तौरते एक मुठ रमागे एक ता देस उत्र विच परोई रमागे विचारतार्ग तौरते असे साझ बनामागे ता फिर साड़े बहुत सारे फैदे भी हूं देने होर विद्या पढ़नी मुवार्क का जरूर पढ़नी गुर्बानी साधा राद सेरा है पर सिख्षी नू CPU कलंकत करना वास्ते गल्ट कम बिलकुल न करिए तै फिर जदों कोई बंदा सिख्षी सरूफ बाडा खास करके गल्ट कम कर्दा तक ओदों सारा सिख्ष समाज अते गुर्बानी ओनुँ अप मान सेना पेंदाये कलंक कत हुंदाये के इस्ख Channel डूप वाड़े ऐधान दे कम भी कर देनें ऐस गलता ही असी सदा त्यान रखनाये सिख ही सरूप अपनी थाते महत्त Héप गुर्बानी दी अपनी महत्ता है रोजी रोटी दी अपनी महत्ता है एस सारी साँ जैजेडी राल मिलके सिखनू चंगी सेद चंगा जीवन विकास करन देरा पौंदी है सानू वद तो वद ग्यान हासल बारों भी करना पेंदे गुरबानी दा भी ग्यान सानू सदा होना चाहिए सवाल नंबर 150 पाई तर्ण जोसिंग तिबाना नौरवेतों इना दा अगला सवाल है के सिख रहत मर्यादा कदो मनी सी इस विच सवईए जाप चौपई दसम घरंद विच्चों लेके पाई गई है असी इस दा पाठ क्यों करीए एहो जी रहत मर्यादा नौ असी क्यों मनीए इना ने जो सवाल उठाए ने अज सारे जागरूक तबके दे विच सिखां दे विच ए सोच दा विचार दा विचा बने होई ने बहुत सारे वीरा ने इस दे बारे लगातार अवाज उठाई है दसम घरंद निया रिचनामा वास्ते तां बहुत जादा विचार होई है इस पक्तों जैनी पाग सिंग अमबाडे वाड़या नू उन्नी सो सदतर दे विच ए दसम करांदे बुर्द लिखन करके पंत्कियों भी शेक्या गया उसतों बाद होर बहुत सारे बिदवाना नल साड़े अखवती जते दारा ने पुजारियां ने बहुत मंदा सलूप कीता है रहत मर नून बाड़यां थे किन्ना के दबा होवे का जा उना दा मानसे के विकास ओदों किस थांते खलोता होया सी किन्ने को विदवान सान थे किन्ने को समाज दे दबाव थले सान थे किन्ने क सरकार दे दबाव थले सान ओ सारी चीजां समने रखनीयां पैंड़ गीयां क्योंके उन्नी सो पंताली दे विच रैत मर्यादा एत्यार होई है बनी है लगू होई है पर अगला पाक एभी देख लिए के लगू पूरी तरह अज भी नहीं हो सकी हलांके इदे विच बहुत चीजां एहोजियां ने जड़ियां सानू आज रास नहीं हो दियां पर एता जदों बन हैं चंगियां गलांभी डेरेदाराने नहीं अपनाईयां पहली गल सी राग माला ते मत पे इद पैदा हो गया ते ओ गुझ बद्वान कहेंदे सी राग माला बाणी है ते कुझ कहेंदे सी बाणी नहीं है ता एत्वन ताक नौत आगई एह लिखना पे तो पड़ लवे ना पड़ नो दिल करे ता ना पड़े पर गुरु गुरंसाव दियां बीडां राग माला तो बेना चापे कोई ना ए अदूरा रख देता एसे तरह दस्म करंदियां रिचनामा ने जडियां जिनू बाणियां कह देता जैंदा है असल चिकबतामा ने जाप साहब सवयेत चौपई ए नितनेम दा हिसा बनाया गया है एस सरा सरा गल्त है उदों दे बिदवाना दा परबंद का दा उदों मजबूरी हो सक दी है पर हुण जमें जमें सादा मान से के विकास हो रहे है सानू दबाव पौना चाहिद है समाज दे विच परचार करना चाह सारी भी नानक नाम दी वर्तों करके कोई कवता नहीं लिखी मिल दी सानू जमें गुर्बाणी दे विच सारे शवद जिते वी किते आउंदे ने उना दे अखीर दे विच कवी चाप नानक नाम वर्तिया गया है सारे गुरु सहबाना ने नौमें पाच्चा तक नानक आपदे ताउरते अपना नाम लिख्या हुए है पर बिचितर नाटक उर्फ दसम गरंथ इदे विच कवी शाप राम अते शाम करीब 117 ठारा वारी आउंदा है ते नानक कवी शाप के ते एक था ते भी नहीं आउंदी ते फिर भी इनू गुरु गोमिल सिंग दी रचना मन् दी ना समझी दा कारने जाप सहव दसमे पाच्चा दी बानी नहीं है सवय उना दी बानी नहीं है चौपई उना दी बानी नहीं है ते इननू नित नेम दे विचों कड़न वास्ते अपन लगातार दवाव पौन है ते ये कोई साड़ा नित दा नेम होवे उता है पाव के हर रोज असी गुर्वानी पढ़के ए मंदे विच पका फैसला करिए के गुर्वानी कें दिया जात पात नहीं मननी ता असी जात पात नूँ खत्म करंदा पूरा उपरला करांगे असी गुर्वानी कें दिया के औरता नू बरबरदा अदकार देना है ता असी एस गलनू सिर्मत्थे स्विकार करांगे लागू करवामांगे जे गुर्मानी कें दिया नशेदी वर्तों नहीं करनी ता असी परण कर देया के आजतों बाद असी नशेदी वर्तों नहीं करांगे साड़ा नेम बन जाबे सौंखा लेए के असी अजतों एकम करना है ते एकम नहीं करना तो असी एस गलनू ता गए पुल असी सिर्फ स्वेरे शाम कुझ पाठ कर लेया ते पाठ भी दस्म गरंदे बिच्चों बोता गुरु गरंदे बिच्चों थोड़ा असी जिन्नाक भी पाठ करने समझ के करिये उना ही पंच चार बाणियां दा रुयाना पाठ करी जाना करी जाना एक कोई मैंने नहीं रखदा पुरातन समयाच जे उना दा मानसक पदर इना उच्चा नहीं सी उनने रहत मर्यादा बना देती है उन्नी सो पंतारी तो लेके आज तक बहुत समा बीत गया ते आज 85-85 सालना तो बाद इदे बिच दबा पाई एस रुमनी कमेटी ते ब पढ़ सकने पढ़ के उन्हों समझ के अपनी जिंदगी दे विच उन्हों लगू करनदा उप्राला करिए नूजा तो खदाई पहलु एह है कि साधा ने संता ने डेरे आने टकसाडा ने नहें गाने होर अनेक जते बंदियाने जिन्नी करहत मर्यादा यह हैगी याई उन्ह भी उनाने नहीं मन्या आज तक आपो अपनी मर्जीदे नितनेम होगे आपो अपनी मर्जीदे पहरावे होगे आपो अपनी मर्जीदे होर अनेका अडंबर रचले पाठ दिया मर्यादा मा अते होर अमर्च काउन दिया खंडे की पहुल दिया नित नेम दिया सब रियादा मां हरेक दिया आप वो अपनिया ने ते एसनू सारे कासे नू एक ली ते लेओन वास्ते एक सारता दे सूतर विच प्रोण वास्ते अपनू सारे नू लगातार उपराला करना पवेगा एता होवेगा जे असी आप जान दे विच सुदार हो सकता है ते दसम करन दी बाणी ता सानू अज तो ही छाड़ देनी चाहिए जड़े नितनेम ओदा करदेने ओसानो त्याग दीनी चाहिए दिया क्योंके ओ दसमे पाच्छा दी बाणी नहीं है साड़ा नितनेम केवल ते केवल गुरु गरंसाव दी बानी दे विच्चों होवे ते अगला नितनेम है ओस नू गुरुबानी दे असूला नू अपनी जिंदगी च लागू करनदा होवे रैत मर्यादा साड़े वास्ते गुरुबानी तो थले है उदे विच्यों जो भी सानुत रूटिया ना जराउंदिया ने ओ अपने टांगल असी अपनी समाज कबंगतर देखके अपनी हैसित देखके उन्हों लागू करना जतन करिये हां चागड़ा किते ना करिये जिमे ब्याशादीच मरनेच जनम दे समय ते कोई भी मर्यादा जन्हों एसी कर देया से कई बारी अपनी हैसीत नू देखके प्यार परेटांग देनल अपने पैना प्रामानू सिद्धेरा लेउन वास्ते परिचार करना है, लिटरेचर बंड़ना है, ग्यान देना है, गुरबाणी दे अर्थ समझाउने ने, ते इना म्रियादामा बारे दसने के इना दी की एमियत है, गल् कोज ना कोज सानू करना पैने है, अज दा जेड़ी ए, सवालना दा जवाब देते गए ने, इदी इती समावती हम दी है, बाकी अगली बारी फिर मुलाकात होबेगी, फते परवान करो, वाही ग्रुजी का खाल सा, वाही ग्रुजी की फते